सो गाइस आप सबको मालूम है कि इस साल काफ़ी सारी कंपनीज की तरफ से मिड रेंज सेगमेंट के अंदर काफ़ी सारे 5G और 4G स्मार्टफोन्स आपको मार्केट में देखने को मिले हैं। लेकिन यहाँ पर हम बात करने वाले हैं ओप्पो के न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन की, जो कि आपको ए सीरीज के अंदर देखने को मिलेगा। इस फोन का 5G वेरिएंट ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है। अब इसी फोन का 4G वेरिएंट हमें देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन होने वाला है Oppo A55 4G smartphone. इस फोन के दोस्तों Official Launch date सामने आ चुकी है और ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेगा एक अक्टूबर को। साथ ही दोस्तों फोन के रिगार्डिंग काफी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आई है। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि Oppo A55 स्मार्टफोन कैसा होगा, इसकी डिजाइन कैसी रहेगी। साथ ही दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि Oppo A55 4G smartphone आपको किस प्राइस पर मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों काफी सारे टाइम से Oppo A55 4G smartphone के बारे में लीक्स निकल कर आ रहे हैं। अब दोस्तों इस फोन की Official Launch date भी सामने आ चुकी है। तो ये स्मार्टफोन आपको एक अक्टूबर को मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। तो जल्दी से बात कर लेते हैं दोस्तों फोन की सभी स्पेक्स की। अगर सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों फोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको बैक साइड में प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। अगर फ्रंट साइड की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में आती है। तो डिजाइन वाइज दोस्तों काफी अच्छा स्मार्टफोन ये रहने वाला है। इसके फाइव वेरिएंट में आपको एक नॉच की डिजाइन देखने को मिली थी, लेकिन यहाँ पर फोर वेरिएंट में आपको एक पंच होल का कटआउट देखने को मिलता है जो कि आपके एक्सपीरियंस को काफी बेटर बनाएगा। डिस्प्ले की बात दोस्तों अगर कर ही रहे हैं तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि LCD IPS display होगी और HD प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। तो डिस्प्ले के मामले में दोस्तों काफी अच्छा स्मार्टफोन ये रहने वाला है और काफी अच्छे कलर्स आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डिस्प्ले के बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं फोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पर 5G वेरिएंट से थोड़ा सा डाउनग्रेड किया गया है और यहाँ पर आपको मीडियाटेक का Helio G80 चिपसेट देखने को मिलता है जो कि 6GB और 64GB तक के स्टोरेज के साथ में आएगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको एक वेरिएंट 128GB वाला भी देखने को मिलेगा। अच्छी बात दोस्तों यहाँ पर यह रहने वाली है कि आप अपने स्टोरेज को दो सौ तक माइक्रो कार्ड की मदद से बढ़ा सकते हैं। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोस्तों डेफिनेटली काफी अच्छा स्मार्टफोन ये रहने वाला है और एक गेमिंग चिपसेट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, तो काफी अच्छी गेमिंग दोस्तों आप इस फोन के अंदर कर पाएंगे। नेक्स्ट गाइस अगर हम बात करते हैं फोन के कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है जिसका मेन सेंसर होगा 50 मेगापिक्सल का। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। अगर फ्रंट कैमरे के बारे में हम बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा जिससे आप काफी अच्छी सेल्फी जो वीडियो कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं। तो कैमरा सेटअप भी दोस्तों यहाँ पर आपको काफी डिसेंट मिलने वाला है और 50 मेगापिक्सल का सेंसर है, तो काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कैमरे के बाद गाइस अगर हम बात करते हैं फोन की बैटरी के बारे में, तो यहाँ पर आपको 5000 mAh की एक बैटरी देखने को मिलेगी। साथ ही 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप भी दोस्तों फोन का काफी बढ़िया रहने वाला है और काफी टाइम तक दोस्तों आप इस फोन का यूज कर सकते हैं। कुछ और डिटेल्स की बात करें गाइस, तो यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिलता है। साथ ही 3.5 mm का ऑडियो जैक और यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ओप्पो का ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पर वर्क करेगा, तो 4G कनेक्टिविटी के साथ में काफी अच्छी स्पीड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं फ़ोन की प्राइजिंग की। तो इस फ़ोन की प्राइजिंग रहने वाली है अप्रॉक्स फोर्टीन थाउजेंड के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको एक अक्टूबर को मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। सो गाइस ये थी सारी information Oppo A55 4G smartphone के बारे में। आप हमें बताइए आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तों आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहे। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए good bye, have a nice day.